मुख्यमंत्री जैराम ठाकर एवं भाजपा प्रदेश अध्यक्ष शुरेश कश्प ने हिमाचल प्रदेश के छे बार मुख्यमंत्री रहे एवं कॉंग्रिस के वरिष्ट निता वीर भद्दर के निधन पर दुख व्यक्त किया है उनने कहा कि हिमाचल के लिए ये एक इस दुख की घड़ी में भाजपा परिवार भी शोक संप्तित परिवार के साथ खड़ा है और इश्वर से परातना करता है कि वे देवंगत आत्मा की शांती एवं शोकुल परिवार को संभल परदान करें अपने सोक संदेश में उनने कहा कि वीर भद्दर सिंग एक दिग दंशील सौभाव और करमट वेक्तितिव के लिए जाने जाते थे उन्होंने कहा कि हिमाचल के लिए ये एकशती है और राज्य को उनके द्वारा किये गए योगदान को कभी भुलाया नहीं जा सकता है वहीं परदेश सरकार के द्वारा पूर्मुक्य मंतरी वीर भद्दर सिंग के सम्मान में आठ जुलाई से दस जुलाई तक तीन दिवस्किये राज्य की शोग भी खोशित किया गया है जिसके तहत आज यानि आठ जुलाई को आवश्यक सेवाओं से संबंदित विभागों के अतिरिक्त राज्य सरकार के सभी कार्याले बोर्ड निगमवा स्व पीर वदर सिंग जी एक इनसान के रूप में और एक नेता के रूप में पूरे हिमाचल परदेश में और हिमाचल के साथ साथ मैं कह सकता हूं केंद्र की राज्यती में भी रहे तो उस वक्त अपनी पहचान बनाने में जो है वो सफ़ड रहे हैं और लंबे समय तक मुक्ये मंत्री में हिमाचल परदेश में रहे और उसके पुछात केंदर में मंत्री रहे हमेशा उन्नेे हिमाचल के हिद की ब हिमाचल परदेश में कोई भी मुख्य मंत्री नहीं रहे, मैं समझता हूँ कि हिमाचल की ही बात नहीं, पूरे देश भर में भी ऐसे नितित्तों बहुत कम है, जो इतने लंबे समेच्छे बार मुख्य मंत्री के दाइतों का निरवहन कर चूए है, उनके जाने से ये पूरे परदेश के लिए एक बहुत बड़ी क्षती है, देश के लिए क्षती है, और परिवार इस दुख को सहन करे, इसके लिए मेश्वर से प्रात्न करताओं को उनको शक्ती दे, और ऐसी परस्तिती में, मैं व्यक्तिगत रूप से उनके बहुत नजीक भी रहा, वैचारिक दि विपक्ष के दो हिस्से रहते थे, और ऐसी परस्तिती में भी बहुत बार हमने उनको देखा विधान सबग के अंदर, जब ऐसी गर्मा गर्मी भी हो जाती थी, उसके बाद महाल को शांत करने में भी अपनी एक बहुत महत्तोपन भून का निबात दे थी, परदेश के विक यही मजबूती के साथ उसका सामना करना हो, क्योंकि राजनियतिक जीवन में एक नहीं यान एक ऐसे अफसर आते हैं, जिसमें आदमी कई पार विचलित भी हो जाता है, लेकिन फिर भी उसके बावजूद ऐसे दोर आने के बावजूद भी उन्हें मजबूती के साथ वह नितित तो उनने अपने हाथों से खड़ा किया है, और जो नितित तो आगे बढ़ करके जो हाँ, सफल हुआ है राजनियतिक जीवन में, वो भी उनका कॉंट्रिबूशन रहा है, और बतावर मुख्य मंत्री हिमाचल परदेश में हमने उनको काम करते देखा, पिछले लग संतुलन नहीं खोना, और अपनी बात को जहां कहना है, वहां कहना ही है, चाहे वो कॉंग्रेस पार्टी करने थी तो रहा, जब कुछ बाते उनको लगती थी, कि ये ठीक नहीं है, तो वो बात कहते थे, प्रकरडंग से कहते थे, और उसमें वो बहुत इंता नहीं करते थे, और सारव जनिंग मंच पर से भी वो विधान सवा के अंदर भी कुछ बातों को ले करके इस परकार से कहने का उनका सवाब जो लगता था, उनको वो कहते थे, सहस्ता से कहा देते थे, तो इस द्रिष्टी से बहुत बढ़ी क्षरती परदेश को कुई है, ईश्वर उनकी आ इसे बहुत सारी गटनाय है, मेरे विधान सवाक शेतर में उनका आना हुआ, और एक सभा में जो है वो जो राजनियतिक दिश्टी से, क्योंकि हम विधायक थे, लेकिन विधायक होने के नाते हम उनका अविनंदर नस्वागत करने के लिए वहां पर पहुंचे, तो जैसे म मैंने बुके दिया उनको, जनजाली में उसके बाद उनने कहा कि आप कारेकरम में नहीं चल रहे हैं, मैंने कहा जी कारेकरम में आपकी पार्टी ने कुछ और पर आयूजन किया है, तो इसलिए मुझे जाना चाहिए, नहीं आप इधायक और हाथ से पकड़ करके गाड़ी म और वहाँ गाड़ी में बैठने के बाद फिर ले गए, फिर मैंने कहा गाड़ी में बोलते जब चलते चलते, तो मैंने कहा जी मंच पर अगर आप मेरे को ले ही जा रहे हैं, तो मुझे बोलने के लिए तो आप देंगे नहीं, तो उनने कहा कि नहीं, आप बोलेंगे भी, तो बोलने का भी मौका दिया, अपनी बात कही, जो क्षेतर की समस्य होती है, उन बातों का अपने जिकर किया, उनका स्वागत किया, तो बहुत आनंद के साथ फिर हमने बोजन किया, इकठा किया, बेटी की शादी के दिन हम कुछ विधाय की जहां से उनको वहां पेटर आफ म मिलने के लिए गए, और मिलने के बाद फिर हम आपस में, जैसे जैसे वहां पर हम शुब कावना देने के लिए पहुंचे, तो बहुत जोर से उनने गले से लगा करके, जो फोटो बहुत वायरिल भी हुआ, काफी जादा, तो उस सारी चीज़ को लेकर के फिर परिवार के जो उनके जो समधी पक्ष के जो थे रिष्टेदार, उनके साथ भी परिचे कराया, तो मेरे बारे में इतना जुरूर कहने लगे कि यह अलग आदमी है, तो ऐसे करके कहने लगे, कुछ बातों को लेकर के, लेकिन बहुत आनंद के साथ जो है वो जब मिलते थे, एक परिष्टी करेंगे इस अफसर पर मैं प्रभु से काम ना करूँगा कि उनकी आत्मा को शांती दे और उनके परिवार को इस दुख को सहने की किसमता दे बाकी मुझे भी विधाय के रूप में पांस वर्ष तक उस समय कारे करने का मुका मिला जब श्री बिरबदर सिंग जी प्रदेश के मुख्य मुंतरी थे और हमने देखा कि हर बात को और हर क्षेत्र के बारे में एक पूरा तजर्बा उनको था कौन सा क्षेत्र कहां किस प्रकार से कहां का विकास करना है कौन सा विक्ति किस का किस प्रकार का महत्तो है हर बात को समझते थे और मैं बताना चाहूंगा कि जब मैं पहली बार विधायक बना और मेरे विधान सबाक शेत्र में आए और वहाँ एक कारिकम था कारिकम में मुझे जाने का मुखा भी मिला और उसके बाद मुझे बोलने का मुखा भी दिया क्योंकि नहीं तो ऐसा होता है कि आ कि खूप भार को चाय कि फक्से के विधायद सब्द्ध को बोलने का मुखा ने दिया तो और मुझे भूट खशी हुई जब मैं पहली बार विधायक बना था औरने मेरा हाथ पखर कर कहा कि यह बच्चा अपना है और मैं उस बात को लेकर मुझे उन्हों ने कहा कि अपना बच्चा है, विदान समय में कम बोलता है मैं साती ही तर तो म Swami मने बोलता हम सर ने भूते हो, ठोड़ा कम बोलते हो, तो मुझे बहुत अच्शा लगा कि उन्होंने ऐसा करके समोजित किया कि अपना बच्चा है और कुल मिला कर जब भी हम उनके पास किसी भी काम को लेकर आए उनका अशिरवाद हमको मिला निश्चित रूप से ये ना केवल कॉंग्रेस पार्टी के लिए अभी तो पुरे प्रदेश के लिए एक भरपला नुक हिमाचल प्रदेश के पंचाईती राज मंतरी विरिंदर कवर ने भी पूरु मुख्य मंतरी वीर भद्दर सिंग के निधन पर शोक विक्त किया है उन्होंने कहा कि आज सुबह उन्हें ये समाचार प्राप्त हुआ जो काफी दुखदाई था उन्होंने कहा कि वीर भद्दर सिंग छे बार हिमाचल के मुख्य मंतरी रहे और उन्होंने विकास में एक नए आयाम स्थापित करने में अपनी पूरी कोशिश की उन्होंने कहा कि वीर भदर सिंग की निधन से प्रदेश्ट ने एक बड़ा राजनेतिक खोया है उन्होंने कहा कि हिमाचल के लिए एक शती है और राज्य उनके द्वारा किये गई योगदान को कभी भुला न प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे मजल प्रदेश की लगातार सेवा की और अंकिन समय तक जो है वो गौं से घरीब से जो जुड़े रहे पिछले दिनों जब वो अस्वास्त में थे तब भी कभी कवार वो विहानसवा वो आया करते थे अच्छा लगता था कि एक हम सब पर था लेकिन आज उनके दुख्द समाचार से जो यह किशती प्रदेश की राजनिती में हुई है इसकी भरपाई जो है मुझे लगता है नहीं हो पाएगी एक लंबा समय लगेगा लेकिन कभी कभार जो उनके व्यक्तद्व रहते थे वो हमेशा पाल्डी पावडिक से उपर भी उठकरके एक स्टेट्समेंट की तरह वो अपना बहवार करते थे मैं उनके इस दुखद निधन के उपर प्रहु से यही प्रातना करता हूं कि उनकी आत्मा को शांती मिले और इतने बड़े सद्मे को सहने की उनके परिवार में जो है को किशमता दे ओम शांती कोई ऐसी घटना जो उनकी आपको यादगार हो जब मैं पहली बद विधाईक बना था तो मेरे विधानसोग शेतर के अंदर उढ़ार में आये थे वहाँ पर एक सड़क के उपर बने पूल का उनने उसमें उद्धाटन किया तो मैं भी उनके स्वागत के लिए वहाँ पर गया हुआ था और पूजा अर्चना जब हुई तो मैं भी वहाँ पर बैठा था तो उस पर कांगर्शियों में बड़ी कश्म कश्च चली होई थी नारेबाजी अलग लग कर रहे थे तो उनने मजाकी अंदाज से मुझे बुलाया कहता कि कभर जी इधर आओ मैं जब उनके समीप किया कहते है और समीप आओ और उन्होंने वहाँ से एक वहाँ से अपने ग अपने इशारे इशारे में ही वह कुडलहड की वहिश्या की राजनीती क्या होगी वह उन्होंने संदेश उसमें अपने इस छोड़े से वाक्या के मादें से तो दिया था आज भी मुझे वह दिन जो है वह आज भी मुझे याद है